ये आकाशवाणी है, प्रिस्तुत है कारिक्रम सुर्खियों में, इसके अंतरगत सुनिए, डेटा संरक्षन विध्यक के नए संस्क्रण पर चर्चा, इसमें भाग ले रही हैं साइबर सुरक्षा विशेशग्य पवन दुग्डल और आकाशवाणी संबाद दाता कमल कुमार प्रजापती जो डिजिटल प्लेटफॉर्म्स पर या इस संचार के क्षेत्र में कुछ जो मुद्दे हैं, डेटा प्रोटेक्शन को लेकर, इन वर्तमान मुद्दों को लेकर और भविशे की चुनौतियों को देखते हुए, जिस अधिनियम या कानून की केंद्रिय मंतरी ने कल लाने क गोशना की है, वो किस तरह से एहम होगा और किस तरह से हम एक कंटेंप्ररी कानून को देखते हैं? सम्मदी कानूना, बारत के पास एकमात्र भारत का साइबर लौ है, भारत का सुचुना त्राद्योगी की कानून की कानून सदोहजार है, लिकिन ये कानून जो 22 चाल र Вторाना है, वो डेटा-फ़रक्षर सम्मदी कानून में, ये वो कानून है, जो केवल, डेटा के बारे में रेफर किया, जॉइन पार्लिमंट्री कमिटी ने लगत एक साल अग्जाइवन किया और उसके तत्रशाथ उस पर बिभिन अप्रकार के अपनी टिपनियां, कॉमेंट्स और गोर्स नी एक आनवे अमेंडमेंट्स प्रपोज किये कि जो डेटा प्रोटेक्शन कानून में होने लेहादा सरकार में प्रस्नल डेटा प्रोटेक्शन बिल 2019 को वापस दे लिया है और एक नए अब कानून की और अग्जासर हो रही है, ये कानून बहुत सदा अभ्यापक, विशाल और कंप्रेहंसिब होने वाला है, ये कानून नाकिवल प्रस्नल डेटा बलकि नॉन प्रस कर पाएगा, ये कानून नाकिवल प्रस्नल डेटा और इसके सरक्षन के साथ दर्डुमें, विबिन प्रिकार की जम्यवानियों को राइट्स, जूटीज और अब्लिकेशन को परिभाशित करेगा, साथ इसाथ ये कानून नॉन प्रस्नल डेटा का सरक्षन भी एक मातुप प्रियोर्टी बनाएगा, और क्योंकि सरकार आज बहुत सारा नॉन प्रस्नल डेटा भी डील है प्रस्स कर रही है, उसे किस तरहिके से डील है प्रस्स करना पड़ेगा, वो ये कानून बताएगा, ये कानून उमीद करते हैं कि डेटा क्राइंज की परिभाशा भी देगा और जुबिन प्रिकार के डेटा, प्राइंज की जुर्मों को भी परिभाशित करेगा, साथी साथ क्योंकि एक कानून काफी हद तक ये बहुत सरकार ये भी चाह रही है, कि ये भारतों का डेटा भारत में रहे, और भारतें डेटा का इस्तमाल भारत की प्रभुता, खंड ता या सुरक्षा की गृद्ध ना किया जाए, तो हो सकता है, इस कानून में कुछ डेटा लोकलाइजेशन संबंदी पहलो भी आ सकेंगे, और वो क्या सुरूप लेंगे, क्या उनका निया अवतार होगा, या आने वाला सामें बताएगा, कहीना कहीं ये जो निया कानून ये एक सबसेट होगा भारत के Information Technology Act का, लहाजा इस नए कानून का तालुक या संबंद सुचना प्रद्योगी की कानून के साथ क्या रहेगा, और इंशोर सरकार को करना पड़ेगा कि इन दोनों विशिष्ट कानूनों में कोई विशिष गिरोदाभास ना हो पाए, साथी सा जो data stakeholders है, चाहे data controller है, चाहे data processor है, या data dealer या handler है, उसके भी rights, duties और obligations को परिभाशत करने की आवश्यक्ता होगी, और आज तो data हर प्रकार ही technology पर इस्तेमाल हो रहा है, तो जिब आप data को नई अमच्जिन technologies में इस्तेमाल करेंगे, चाहे वो artificial intelligence हो, blockchain हो, internet of things हो, तो क्या उसका स भारत के बहार हैं, लेकिन भारत वास्यों का data, deal handling process कर रहे हैं, उनकी क्या चैसे दिम्हारिया होने पड़ेंगे, किस सरकार से due diligence से असावधाने बरतने पड़ेंगी, ताकि भारत वास्यों का data सारक्षन हो सके, उसका नाजाज इस्तमाल ना हो, कहीना कहीं मुझे लगता है कि नए कानून में ये भी टिपन ही हो सकती है, कि ये कानून के प्रादा शायद सरकार और सरकार के किलिंगा इजिंसी पर लागू ना हो, क्योंकि देखिए सरकार धिया हमारे पुरी राश्टी सबसे बड़ी generator collector of data है, सबसे ज़्यादा डेटा आज इना भारत वार्श में क इसी एक के पाई से तो भारती सरकार है, लहाद ये भारती सरकार इसी बेटा का इस्तावाल करके विविल्न परकार के electronic governance initiatives और को लगातार अमल करती रहती है, कहीं ना कहीं ये बड़ बेटा प्रोटेक्शन कानून ले कराएंगे, तो उसका असर सरकारी डेटा पर क्या पढ इसकता है सरकार को, सरकार की कुछ चुरिंजा एजिंसी को इस नई कानून के परावधानों के पालिन करने से, ताकी साथ intermediaries या network service providers है, वो third party डेटा के साथ के deal handle या process करेंगे, तो उनकी क्या विशेश परकार की जिल्मेवारी होगी, इस तरह के पहलों पर भी, मैं समझता ह जो कहीं ना कहीं, इस तेपनी डाननी चाहिए, अब क्या final आवतार, क्या final शरूफ निकल कर आता है, इस नई कानून का, उसका हमें इंतिजार करना पड़ेगा, दुगल साब, डिजिटल क्रांती आने के बाद हमने देखा कि एक उपभोकता की निजी जानकारी अब डिजि जरूरी है, और जो पूरा विशय है, चाहे वो कानून का हो, या डेटा प्रोटक्शन का हो, समाज में इसकी जागरुकता कितनी जरूरी है, जिससे की रेगुलेशन के साथ-साथ, लोगों में भी इस विशय को लिकर चर्चाएं या विमर्ष हो सकें। तो आपका फैनेंशिल डेटा कम कीमत में भीता है, लेकिन अगर आपका हेल्स डेटा है, वो ज़ाधा सीमक में भीता है. तो हम जब एक नए डेता एकानोमी युग के देज़ा हुगा है तो मैं समझना होगा कि इस नए डेता एकानोमी युग की जो बिल्डिंग ब्लोक्स है वो डेता है लेहादा ये building blocks को अगर आप सुद्धिर तोर पर रेखाए नहीं करेंगे तो हो सकता है आपको नुकसान हो सकते हैं लेहादा लोगों को ज़्यादा जागरूप बनाने क्या हो शक्ता है कि डेटा उनका सबसे बाद हात्यार है अब डेटा जिल्डेट करें जरू करें लेकिन उसको किसरी के से deal हैने लिए प्रोसेस करें इसके लिए आपको साफधान बरती बरती है और डेटा को किसरी के से preserve करें जिए वो भी असन तुमार से पूर्ण हो जाएगा क्यों? क्योंकि आज जो डेटा आपुतवन नकर रहे हैं वो electronic evidence बन जाता है और इस electronic evidence को किसी भी कानूनी अदालत में आप प्रसुप कर सकते हैं प्रोवाइड़िड आप भारत के इंजिन एविडेंस आपके प्रावधानों का पारण कर सकें तो इसलिए डेटा के महत्तों के बारे में सब लोगों को जानकरी जिना अतिल दावशक है मेरा यक्तितत मानना है कि डेटा संबन्दी, cyber law, cyber structure संबन्दी जानकरी और शिक्षा, schoolी बच्चों को पहली कक्षा से ही दे दिनी चाहिए क्यों क्या बहुत चोटे उम्रों में ही हम ये devices जो हैं ये बच्चों के हाथ में लगातार देते आ रहे हैं और ये बच्चे भी डेटा उसमन्न करते आ रहे हैं उसको लगातार transmit करना है बिना सोचे समझे उसके क्या कानूनी परसितिया हो सकती है आज आपका डेटा केवल आपका डेटा ही नहीं है वो परिचायक है आपकी नीजिता का कहीना कहीं उसका तालुक जुड़ा हुआ है आपकी personal privacy और data privacy के साथ साथी साथ इसका तालुक जुड़ा हुआ है आपकी location के साथ और आपके डेटा के साथ जुड़ा हुआ है आपका जीवन जीने का मौली का दिकार है। आपका डेटा का तरक्षन सरी तरीके समय किया और उसका दुरुपयोग हो पाया। और उसके दुरुपयोग के तब पश्याद आपको टागिट बनाये जिया किसी साइबर क्राइम इवन जीने का मौली का दिकार है वो भी संभावित तूर से प्रभावित हो सकता है। अगर आपके डेटा का सरी इस्तमाल ने किया तो हो सकता है आपकी अभी यक्ति की स्वतन दर्दा पर भी कुछ सवालिया निशान खाले हो सकते हैं। तो डेटा के मात्रों को जानिए ज और जैसा कि आपने इस चर्चा की शुरुवात में भी कहा कि आर्टिफिशल इंटेलिजिंस का ये दौर है ऐसे में जो रेगुलेशन या कानून है उनका बड़ा महत्व है उनका प्रभावी होना बहुत जरूरी है। मिस्टर दुगल आप कारिक्रम में जुड़े और हमा कुमार प्रजापती। ये कारिक्रम आकाशवाणी के समाचार सेवा प्रभाग द्वारा प्रस्तुत किया गया। इसे आप हमारे मोबाइल एप News on AIR और योट्यूब चैनल News on AIR ओफिशल पर भी सुन सकते हैं। इस कारिक्रम के संबंध में अपनी प्रतिक्रिया आप हमें इमेल कर सकते हैं पता है airnsdtalks at gmail.com ये कारिक्रम फिर से सुनने के लिए लॉग आउन करें हमारी वेबसाइट news on AIR.nice.in